नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? आशा करता हूँ सब मस्त होंगे, अपने काम को लेकर व्यस्त होंगे। दोस्तों आज हम जानेंगे कि हमें पहली सिंचाई जो गेहूं की वो कब करनी चाहिए और उस समय पर हमें फर्टिलाइज़र क्यों आवश्यक होते हैं देना, ठीक है, और जो सिंचाई है हमें वो इसी समय पर क्यों करनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूँ राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। ये आपका अपना चैनल है, यहाँ पर जो जानकारी आपको दी जाती है ये आपको पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल ये पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों ये हमारा अपना प्लाट है और हमने यहाँ पर तीन सौ बाईस वेराइटी लगाई हुई है गेहूं की और ये हमारे एरिया पर बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। दूसरी वेराइटी हमने लगा के देखी मगर उतना हमें उत्पादन, उतना मौसम के हिसाब से सूटेबल हमें नज़र नहीं आई, इसलिए हम गेहूं की तीन सौ बाईस वेराइटी ही अधिकतर लगाते हैं। इस साल भी हमने इसका प्रमाणित बीज लगाया है, फाउंडेशन बीज नहीं लगाया हुआ है। दोस्तों अभी के समय पर गेहूँ की खेती करना बहुत ही लाभदायक होने वाला है, वो इसलिए क्योंकि यूक्रेन और रूस के युद्ध के कारण जो है गेहूँ की काफ़ी डिमांड बढ़ी हुई है और पूर्ति जो है नहीं हो पा रही है, ठीक है, क्योंकि ये जो दोनों देश हैं ये गेहूं के उत्पादक देश थे, लेकिन अभी के समय पर युद्ध के कारण जो है यहाँ पर गेहूं का उत्पादन नहीं हो पा रहा है, तो भारत से काफ़ी गेहूं वहाँ पर निर्यात की गई है और आने वाले समय पर हम देखते हैं कि गेहूं का जो स्टॉक है वो काफ़ी कम रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों पिछले साल भी हमने देखा था गेहूं का उत्पादन काफ़ी कम हुआ था गर्मी ज़्यादा होने के कारण। तो इस समय पर यदि हम गेहूं का उत्पादन लेते हैं तो हम देखते हैं कि हमें ज़्यादा मुनाफा मिलने के चांस हमारे बढ़ जाते हैं, लेकिन मुनाफा लेने के लिए आपको उत्पादन भी आपका बढ़ाना पड़ेगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब हम पहली सिंचाई करते हैं बीस से पच्चीस दिनों पर, वो उसी समय पर क्यों करनी चाहिए। आप जब पौधे को जर्मिनेशन करते हैं, उसकी जो बुआई करते हैं, तो उस समय पर क्या होता है कि हम पहली सिंचाई कर देते हैं और पौधा वहाँ से अंकुरण लेना स्टार्ट हो जाता है हमारा। लेकिन जब वो स्टार्ट होता है अंकुरण होना उसका और उसके बाद उसको न्यूट्रिएंट चाहिए रहते हैं, तो वो सीड में जो नमी होती है और सीड में जो न्यूट्रिएंट होते हैं पहले से, उसी को पौधा अपटेक करते हुए अपनी ग्रोथ को करता है। लेकिन जब बीस से पच्चीस दिन हो जाते हैं तो वो जो सीड है वो आपका ख़राब हो चुका होता है, वहाँ पर नमी भी कम हो चुकी होती है। दोस्तों जड़ें जो होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, एक तो टेम्परेरी जड़ें होती हैं और दूसरी होती हैं परमानेंट जड़ें। तो सबसे पहले जब पौधा जर्मिनेशन लेता है तो उस समय पर जो है टेम्परेरी जड़ें होती हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि जब इंसान जन्म लेता है तो उसके दूध के दांत निकलते हैं पहले और इसके बाद जो होते हैं वो परमानेंट वाले दांत निकलते हैं। इसी तरीके से जड़ें भी दो प्रकार से निकलती हैं, पहले एक तो टेम्परेरी निकलती हैं और दूसरा हमारा निकलता है परमानेंट वाली। तो पहले जो पौधा है वो जो भोजन लेता है उसका वो अपटेक करता है टेम्परेरी वाली जड़ों से और बाद में फिर उसको परमानेंट वाली जड़ें चाहिए रहती हैं। तो वो उसका जो निकलने का समय होता है, आप देखेंगे अपने पौधे पर निकाल के, तो उस समय पर आपको देखेंगे कि जो जड़ें हैं वो आपकी निकलना स्टार्ट हो जाती हैं। सबसे पहले जो सीड होता है सीड के नीचे से निकलती हैं जड़ें और इसके बाद आप देखेंगे कि जहाँ पर से मिट्टी स्टार्ट होती है वहाँ पर से जड़ें निकलना स्टार्ट हो जाती हैं। आप अच्छे से पौधे को उखाड़ कर देखेंगे तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी। तो उस समय पर क्या होता है दोस्तों कि पहले से तो पौधा मजबूत होता है, वो अपटेक करता रहता है न्यूट्रिएंट का, लेकिन जैसे ही बीस से पच्चीस दिन होते हैं तो उस समय पर जो न्यूट्रिएंट है वो उसको कम पड़ जाता है। तो उस समय पर यदि आप सिंचाई नहीं करते हैं, पौधे पर के किनारे जो है नमी नहीं होती, मिट्टी पर नमी नहीं होती, तो पौधा जो ग्रोथ नहीं ले पाता, उसकी जड़ें भी नहीं निकल पाती और गर्मी के कारण जो जड़ें थोड़ी बहुत निकलती हैं तो ख़राब हो जाती हैं।
तो इसी कारण से आपको 20 से 25 दिनों के बीच में एक सिंचाई आपको करनी चाहिए और उसी समय पर न्यूट्रिएंट भी आपको देने चाहिए। न्यूट्रिएंट आप क्या दे सकते हैं, जैसे आप जानते हैं कि आप यदि पहले से यदि उसमें डीएपी दे चुके हैं या पोटास दे चुके हैं तो फिर आप उसको ना दें, और नहीं तो फिर आपका क्या काम करना पड़ेगा, जैसे डीएपी आपने दे चुका है पहले तो आप सेकंड जो उसकी फर्टिलाइज़र देंगे तो उसमें क्या करेंगे कि आप एमओपी की मात्रा भी ले सकते हैं। आप नाइट्रोजन की जो मात्रा है वो लगभग 30 किलो से लेकर 45 के जी पर एकड़ के हिसाब से आप ले सकते हैं। उसके साथ में 25 के जी एमओपी भी ले सकते हैं, ठीक है। यदि आप चाहें उसमें तो फिर सगारिका जो आती है आपकी दानेदार वाली, उसको भी मिक्स कर सकते हैं। यदि आपको जिंक सल्फेट भी देना है तो आपको इसी समय पर देना होगा, तो आपको ज़्यादा उसके बेनिफिट मिलेंगे। आप चाहें तो यदि यूरिया आपको नहीं मिल पाती, थोड़ा सा शॉर्टेज चलता है कभी कभी मार्केट पर, तो फिर आप जो है 19-19 का स्प्रे भी इसी समय पर आप लें तो आपको ज़्यादा उसके बेनिफिट नज़र आते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पौधे के लिए दो स्टेज बहुत ही आवश्यक होती हैं। जैसे इंसानों के लिए होता है कि बचपन एक, ठीक है, और दूसरा आपका होता है कब, जब हमारी माता बहनें गर्भावस्था में होती हैं तब उनका ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। बच्चों का ध्यान इसलिए रखना पड़ता है क्योंकि वही हमारा भविष्य होते हैं। इसी तरीके से जड़ जब निकलना स्टार्ट होती है, पौधा जब छोटा होता है तो हमें उसका ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि वही हमारा भविष्य निर्धारित करता है कि उसका जो संतान है वो कैसी होंगी। एक तो ये स्टेज होगी। दूसरी जो स्टेज होती है हमारी फ्लावरिंग स्टेज, जहाँ पर पौधा जो होता है गहोट में होता है। गहोट का मतलब होता है गर्भावस्था उसकी, ठीक है। ऐसे ही माता बहनें जब गर्भावस्था में होती हैं तो उस समय पर हम उन्हें न्यूट्रिएंट ज़्यादा देते हैं, उनका ख्याल हम ज़्यादा रखते हैं। तो दो अवस्थाएँ बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं, चाहे वो इंसान हो और चाहे वो प्लांट हो। तो आप इस बात को आप समझ लें कि आपको दो अवस्थाओं पर कम से कम आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। आप भले ही दूसरी स्टेज पर थोड़ी कोताही बरत देते हैं तो चल जाता है, मगर ये दो स्टेजें आपको याद रखनी पड़ेगी। और इस समय पर आप किसी भी प्रकार की लापरवाही करते हैं तो उसका जो असर है आपको उत्पादन पर बहुत ही पड़ता है, क्योंकि जितने कल्ले निकलेंगी उतनी ही बालियाँ निकलेंगी, और जितनी बालियाँ निकलेंगी और जो बालियाँ जिस समय पर उनको न्यूट्रिएंट चाहिए उनको अगर मिलता है तो बालियाँ उतनी बड़ी भी होंगी। पहले तो बालियाँ निकलेगी, और जब आप फ्लावरिंग स्टेज पर गहोट अवस्था में यदि आप न्यूट्रिएंट अच्छे से देते हैं तो फिर जो बालियाँ हैं वो आपकी लंबाई लिए होंगी, दाना आपका जो है वो वजनदार होगा। ये सारी चीज़ें इस बात पर निर्धारित करती हैं कि आप उनको न्यूट्रिएंट किस अवस्था पर कितना देते हैं, और सही समय पर यदि आप न्यूट्रिएंट दे देते हैं तो आपकी जो फसल है बहुत ही बढ़िया होती है। दोस्तों इस समय पर जो है गेहूँ की बहुत ही आवश्यकता है, इसके रेट भी बहुत बढ़े हुए हैं, इसलिए इसमें उत्पादन लेकर आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं, ठीक है। दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी हमें प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, और यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, और यदि आपका कोई सवाल हो तो आप कमेंट के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। नमस्कार, जय।